आखरी छे गेंदों पर 29 का टार्गेट लगवग असंबब पर यहीं चम का एक नाम जो अब सब की जुबाँ पर है रिंकू सिंग बहुजन समाज से आने वाले रिंकू ने लगतार पांच गेंदों पर पांच छक्के लगाकर कोलकाता नाइट राइडर्स को जीत दिला दी इंडियन प्रीमियल लीग यनि की आईपियल में 9 अपरेल को एहमदावाद के नरिदर मोदी स्टेडियमें एक ऐसा मुकाबला खेला गया जिसे फैंस कई सालों तक नहीं भूलेंगे कोलकाता नाइट राइडर्स और गुजरात टाइंस के बीच खेले गए इस मुकाबले के मुखे किरदार रहे रिंकु सिंग बाइँ हाथ के बल्ले बाज रिंकु सिंग ने मुकाबले के आखरी ओवर में ऐसा अद्बुत खेल दिखाया जिसकी तारीफ करने के लिए शब्द कम पड़ गए कोलकाता को आखरी ओवर में जीत के लिए 29 रन बनाने थे और उसकी लगबग हार तै दिख रही थी गुजराट टाइंस के कारवाह कप्तान रासित खान ने आखरी ओवर फेंकने की जिम्मदारी बाएं हाथ के पेस बॉलर यस्ट दयाल को सौपी यस्ट दयाल की पहली गेंद पर उमेश यादब ने सिंगल लेकर स्ट्राइक रिंकु सिंग को दिया इसके बाद रिंकु ने लगतार पांच छक्के लगा का टीम को जीत दिला दी मैच के बाद रिंकु सिंग ने कहा मैं किसान परिवार से आता हूँ और पिता ने बहुत इस्टगल किया मैंने जितने भी सौट्स ग्राउंड के बाहर लगाए ये उन्हें ही शमर्पित हैं जिन्होंने मेरे लिए अब तक वलिदान दिया पहुजन समाज से आने वाले रिंकु आज आई पिल के सबसे चर्च तिश्टार बन गए हैं लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब रिंकु सिलेंडर डिलीवरी करते थे तंगी ऐसी थी कि जाडू पहुचा करने की नौबत भी आ गई थी रिंकु सिंग ने आखरी पांच गेंदों पर लगातार पांच छक्के लगा कर मैच जिता दिया रिंकू सिंग ने केके आर के मालेक शारुक खान को भी अपनी इसपारी से दीवाना बना दिया शारुक खान ने एक ट्यूट कर पठान के स्टाइल में रिंकू सिंग का एक पोस्ट शेर किया पोश्ट में रिंकू की तारीफ करते हुए शारुख खान ने लिखा है जूमे जो रिंकू शारुख खान का ये ट्यूट रिंकू सिंग के लिए रिटन गिफ्ट की तरह देखा जा रहा है इस वीडियो में सिर्फ इतना ही आपकी क्या राहे कमेंट करके जरूर बताईएगा चैनल पर अगर आप नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए का बहुत वे शुक्रिया धन्यबाद